सुप्रभात विद्यार्थियों, मैं आपकी हिंदी की शिक्षिका सलोनी। बच्चों, आज हम हिंदी व्याकरण में विशेषण पढ़ेंगे। विशेषण वह शब्द होते हैं जो संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताते हैं, ठीक है। ये शब्द जो हैं वाक्य में संज्ञा के साथ लगकर संज्ञा की विशेषता बताते हैं। और जो विशेषण है ये एक विकारी शब्द होते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं।
बच्चों आज बच्चों आज हम पढ़ेंगे विशेषण। विशेषण को हम इंग्लिश में एडजेक्टिव कहते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। बच्चों यहाँ पर देखिए, ये चित्र किसका बना है? ये क्या चित्र है? किसका चित्र है ये? टमाटर। मैं यहाँ पे लिख देती हूँ टमाटर। और ये क्या है? बोतल। अब देखिए यहाँ पे जो टमाटर है इसका आकार कैसा है? गोल। और रंग, टमाटर का रंग कैसा होता है? लाल होता है। और जब टमाटर कैसा होता है? खट्टा होता है, मीठा? खट्टा। अब वैसे ही देखिए ये बोतल है। अब जो ये बोतल है ये देखने में कैसी है? लंबी है। मैंने यहाँ पे लिख दिया लंबी। और इस बोतल का रंग कैसा है? नीला। तो बच्चों आपको कैसे पता चला कि टमाटर कैसा है? गोल है, लाल है, खट्टा है? ठीक है, इसको देखकर, मतलब इसका आकार देखकर आपको पता लगा कि ये गोल है। इसको देख के कैसे पता लगा ये, मतलब इसका रंग देख के पता लगा कि लाल है। तो टमाटर कैसा होता है? खट्टा होता है। वैसे ही बोतल है, इसका आकार देख के आपने देखा कि लंबी है, रंग कैसा है? नीला है। तो जो ये वाले शब्द हैं और ये वाले शब्द, तो ये शब्द जो हैं ये क्या हैं? संज्ञा।
तो अब जो ये गोल, लाल, खट्टा, तो ये जो ये शब्द हैं, ये हमें किसकी विशेषता बता रहे हैं? टमाटर की विशेषता बता रहे हैं। तो ये क्या है हमारे? जो शब्द संज्ञा अथवा सर्वनाम की विशेषता प्रकट करते हैं उसे हम क्या कहते हैं? विशेषण कहते हैं। तो ये गोल, लाल, खट्टा जो ये है, ये क्या है, किसकी विशेषता बता रहे हैं? टमाटर की। तो ये हमारे क्या है? विशेषण। इसे हम क्या कहेंगे? विशेषण। वैसे ही लंबी, नीला, तो ये भी क्या है हमारे? विशेषण। क्यों? क्योंकि जो ये लंबी नीला है, किसकी विशेषता बता रहे हैं? बोतल की, कि बोतल कैसी है, लंबी है, नीला है। यानी कि जो संज्ञा या सर्वनाम शब्द की जो विशेषता बताते हैं तो उसे हम क्या कहते हैं? विशेषण कहते हैं। और बच्चों, आपको पता है विशेष्य क्या होता है? यानी कि जिन शब्दों की विशेषता प्रकट की जाती है उसे हम क्या कहते हैं? विशेष्य कहते हैं। अब जैसे ये गोल, लाल, खट्टा, ये किसकी विशेषता बता रहे हैं? टमाटर की। तो जो टमाटर है ये हमारा क्या आ जाएगा? विशेष। यानी कि जिन शब्दों से संज्ञा या सर्वनाम की जिससे विशेषता प्रकट की जाती है तो उसे हम क्या कहते हैं? विशेष्य कहते हैं। अब यहाँ पे देखिए, ये क्या है? बोतल भी हमारी क्या आ गई? विशेष्य। जहाँ पे कुछ उदाहरण और देखिए, निम्नलिखित सचित्र वाक्यों को ध्यान से पढ़िए। गुब्बारे वाला रंग बिरंगे गुब्बारे लेकर खड़ा है। फिर है नेक्स्ट देखिए, राम के पास चार पुस्तकें हैं। नेक्स्ट, नेहा दो किलो आम लाई। अब आपको यहाँ पे देखिए, इस वाक्य में जो है रंग बिरंगे, ये क्या है, ये किसकी विशेषता बता रहे हैं? गुब्बारे की। तो जो रंग बिरंगे हैं, जो जो विशेषता बता रही है हमारा क्या आ जाएगा? विशेषण। क्योंकि किसकी विशेषता बता रहे हैं? गुब्बारे की। और जो गुब्बारा है ये संज्ञा शब्द है, ठीक है, तो संज्ञा शब्द जो है जो, तो ये हमारा क्या आ जाएगा? विशेष्य। वैसे ही नेक्स्ट देखिए, राम के पास चार पुस्तकें हैं, तो यहाँ पर चार, जी क्या है? पुस्तक की क्या बता रहा है? संख्या बता रहा है कि चार पुस्तकें हैं, ठीक है, तो ये क्या आ गई? ये भी हमारा क्या है? विशेषण।
और पुस्तकें क्या है हमारी? जो विशेषण शब्द संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताता है उसे हम क्या कहते हैं? विशेष्य कहते हैं ना। तो ये हमारा क्या आ गया? विशेष्य। ठीक। नेक्स्ट देखिए, नेहा दो किलो आम लाई। अब यहाँ पे दो किलो है जो, ये क्या है? विशेषण। और आम क्या है? संज्ञा शब्द है, तो ये क्या है हमारा? विशेष्य। क्योंकि जिन शब्दों यानी कि संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता प्रकट जहाँ पे की जाती है उसे हम क्या कहते हैं? विशेष्य कहते हैं। तो अब विशेषण की परिभाषा क्या हुई?
तो विशेषण की परिभाषा क्या हुई? संज्ञा अथवा सर्वनाम की विशेषता यानी कि गुण, दोष, संख्या, परिमाण आदि बताने वाले शब्द को विशेषण कहते हैं। ठीक है, संज्ञा अथवा सर्वनाम की विशेषता बताने वाले शब्दों को हम क्या कहते हैं? विशेषण कहते हैं। जैसे देखिए, बड़ा, काला, दयालु, एक, देसी, सुंदर आदि जी क्या है हमारे विशेषण शब्द हैं। ठीक है, तो यहाँ पे उदाहरण देखिए बच्चों, वह बड़ा आदमी है, मेरे लिए एक आम लाओ। नेक्स्ट देखिए, वह देखो काला नाग। अब बच्चों देखो, इस वाक्य में विशेषण क्या है? बड़ा, क्योंकि जो बड़ा जो है शब्द जो ये किसकी विशेषता बता रहा है? आदमी की। तो जो ये बड़ा है ये क्या आ गया? विशेषता बता रहा है, तो ये हमारा क्या आ जाएगा? विशेषण। ठीक है, अब नेक्स्ट देखिए, मेरे लिए एक आम लाओ। ठीक है, आम जो है संज्ञा है यानी कि विशेष्य है, तो ये किसकी विशेषता, मतलब एक जो है ये किसकी विशेषता बता रहा है? आम की बता रहा है। तो जो एक है ये हमारा क्या आ जाएगा? विशेषण, क्योंकि ये विशेषता किसकी बता रहा है? आम की बता रहा है। नेक्स्ट देखिए, वह देखो काला नाग। अब यहाँ पे काला है, अब ये हमारी क्या है, किसकी विशेषता बता रहा है? नाग की। तो जो काला है ये हमारा क्या आ जाएगा? विशेषण, और नाग क्या आ जाएगा? विशेष्य। ठीक है, अब विशेष्य किससे कहते हैं? जिस संज्ञा शब्द अथवा सर्वनाम शब्द की विशेषता बताई जाए उसे विशेष्य कहते हैं। जैसे देखिए यहाँ पे सुंदर लड़की। अब इसमें बच्चों देखो, सुंदर जो है ये क्या है? विशेषण है। क्यों? क्योंकि ये किसकी विशेषता बता रहा है? लड़की की विशेषता बता रहा है। और जो लड़की है ये हमारा क्या आ जाएगा? विशेष्य आ जाएगा।
बच्चों, यहाँ पे देखिए विशेषण शब्द विशेष्य से पहले भी आता है और बाद में भी। जो विशेषण शब्द हैं वो विशेष्य से पहले भी आते हैं और बाद में भी आते हैं। जैसे यहाँ पे उदाहरण देखिए कुछ, ये सुंदर फूल है। अब यहाँ पे देखिए इस वाक्य में सुंदर जो है ये हमारा किसकी विशेषता बता रहा है? फूल की। तो जो सुंदर है ये हमारा क्या आएगा? विशेषण, और फूल हमारा क्या आ जाएगा? विशेष्य। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, ये फूल सुंदर है। अब इस वाक्य में फूल हमारा क्या है? विशेष्य, और सुंदर हमारी क्या आ गई? विशेषता बता रहा, तो ये हमारा क्या है? विशेषण। इस वाक्य में देखिए पहले विशेषण था, बाद में विशेष्य। इस वाक्य में पहले विशेष्य है और बाद में विशेषण। ठीक है, जो विशेषण शब्द होते हैं क्या बताया आपको कि वो विशेषण से पहले भी आते हैं और बाद में भी आते हैं। अब यहाँ पे देखिए विशेषण शब्द की और क्या पहचान है। देखिए हमें कैसे पता लगेगा कि विशेषण है इसमें। गुण में देखिए अगर अच्छा, भला, बुरा, दयालु ऐसे जो शब्द आएंगे तो हमें क्या पता लगेगा कि ये क्या है? विशेषण है। जैसे दोष में देखिए बुरा, आलसी, बेईमान, रंग रूप में काला, गोरा, सुंदर, आकार में लंबा, मोटा, छोटा, स्वाद में खट्टा, मीठा, नमकीन, संख्या में दो, चार, आठ, ये सब हमारे क्या हैं? विशेषण हैं। ठीक है, तो बच्चों आपने आज की कक्षा में क्या पढ़ा कि विशेषण किसे कहते हैं। धन्यवाद विद्यार्थियों।